हाँ जी, महेश्वरी मित्तल है कॉस्ट के लिए बुक, ठीक है ना। कहता है the product of manufacturing concern passing through the two process, आपके ए और बी प्रोसेस है, मजे की बात दो ही प्रोसेस है। The normal and abnormal loss defective unit have been scrap, ये दो रुपए और पांच रुपए है। हालांकि ये क्वेश्चन के अंदर एबनॉर्मल लॉस का शब्द का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। डिफेक्टिव यूनिट है हैविंग अ स्क्रैप, जो कि दो पांच बोल दिया। चलो process A and B the following expense, raw material लगा यूनिट का, नॉर्मल लॉस आपको टेन परसेंट और फाइव परसेंट इनपुट का है, आउटपुट कितने यूनिट निकले हैं और एडिशनल आपका कंपोनेंट जो जो लगा सारे खर्चे दे दिए। There was no opening and closing work in progress, closing of stock goods were बीस हजार एंड तेईस हजार। कहता है closing stock of finish goods का हमें बता रहा है कि पहले से ही हमें पता है कि क्लोजिंग स्टॉक जितना भी होगा वो बीस हजार और तीस हजार का होगा। प्रिपेयर process account करना है, फिनिश स्टॉक अकाउंट करना है, एक फिनिश स्टॉक अकाउंट अलग से बना के दिखाना है, नॉर्मल लॉस अकाउंट बनाना है, एबनॉर्मल लॉस अकाउंट बनाना है, एबनॉर्मल गेन अकाउंट अगर कोई है तो उसे बना के दिखाना होगा। तो सबसे पहले हम सिंपली process account दो बना लेते हैं, process account दो बना लेते हैं। ये दूसरा प्रोसेस हो गया। चलिए अब इसके अंदर इसने ये वर्ड कह दिया कि हमारे प्रोसेस में आ, आपके बुक का नाइन पॉइंट वन जीरो है और कुछ बच्चे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं कि जैसे कौन सा हो सकता है, तो मैं बता देता हूँ नाइन पॉइंट वन जीरो और ये नई किताब का है, नहीं नई किताब का तो नहीं है शायद, नई किताब का ये पिछहत्तर और पच्चीस, ठीक है। हाँ जी, ये नाइन पॉइंट वन जीरो बिल्कुल सही है, आपके बुक का क्वेश्चन है ना, सेम ही है ना, चेक करो एक बार। वीडियो नहीं आ रही है हाउ टू फोल्डर में, होमवर्क फोल्डर में। कल कल तक का देखो वेट तो करना ही पड़ेगा, कल का वेट कर लो बस, मैं कल का समय मांग रहा हूं आपसे। इतने और कोई आप स्टडी कर रहे हो सब्जेक्ट को उसको पढ़ सकते हो। कल के बाद फिर आपका सारा अपडेट हो जाएगा, फिर ये वीडियो आ रही है नहीं आ रही है सारी दिक्कत खत्म।
ठीक है, चलो आ जाइए सर। सबसे पहले प्रोसेस ए के अंदर तीन हजार इनपुट डाला हमने, इनपुट कितने डाले? तीन हजार, और एक की कीमत कितनी है? पांच रुपए, तो कितने हो गए सर? पंद्रह हजार। नॉर्मल लॉस कहता है हमारा दस परसेंट है, तो नॉर्मल लॉस दस परसेंट, तो तीन हजार का दस परसेंट तीन सौ, और पहले प्रोसेस का बिकेगा दो रुपए, दैट इज हमारा कितने का बिक गया? छह सौ। आउटपुट कहता है अट्ठाईस सौ। ध्यान देना, मैंने तीन हजार डाले, तीन सौ का नुकसान हुआ, तो बचने कितने चाहिए थे? सत्ताईस सौ। लेकिन क्वेश्चन कहता है कि भैया हम जो बनाने में कामयाब हुए वो कितना बनाने में कामयाब हो गए? अट्ठाईस सौ। तो इसका मतलब भैया यहाँ पे हमारा एक सौ रुपए का फायदा हो गया, दैट इज एबनॉर्मल गेन। इसको क्या बोलेंगे? एबनॉर्मल। फिर से समझो, तीन हजार डाले, दस परसेंट का नॉर्मल लॉस हो गया तो सत्ताईस सौ बनने चाहिए, लेकिन क्वेश्चन आउटपुट कितना कह रहा है सर? अट्ठाईस सौ। तो यहाँ पे क्या हो गया? गेन। तो गेन का रेट निकालना हमारा सबसे लास्ट का काम होता है। एडिशनल हमारा एक्सपेंस हो गया, एडिशनल एक्सपेंस कितने हो गए सर? हजार। इसके बाद और क्या खर्चा है बताते जाओ। डायरेक्ट वेजेस चार हजार, डायरेक्ट वेजेस के बाद और क्या खर्चा है? प्रोडक्शन ओवरहेड पिछहत्तर परसेंट एंड एक सौ पच्चीस परसेंट। कहता है भैया हमारा जो प्रोडक्शन का खर्चा है, कहता है as per the direct wages, यानी डायरेक्ट वेजेस का पचहत्तर परसेंट। तो डायरेक्ट वेजेस का पचहत्तर परसेंट कितना होगा बताओ? चार हजार का पचहत्तर परसेंट तीन हजार, और दूसरे में कितने परसेंट है? एक सौ पच्चीस परसेंट। क्या ये वाली लाइन समझ में आई आप सभी बच्चे को? सभी स्टूडेंट को ये वाली लाइन समझ में आ गई क्या कह रहे हैं? आगे कहता है there was no opening closing stock, finish goods का हमारे पास है, that is closing of opening and closing, और जो कि स्टॉक अकाउंट के अंदर ये वर्ड काम आने वाला है। तो हम सिंपल से काम करते हैं। सबसे पहले तो हम टोटल कॉस्ट, अब बताओ एबनॉर्मल गेन, जिस बच्चे ने सही से और ईमानदारी से ये चैप्टर किया होगा वो बता देगा एबनॉर्मल गेन हमारा टू में आएगा कि बाई में आएगा, बता दो एबनॉर्मल गेन किधर आएगा, टू में आएगा या बाई में आएगा? सिलेबस तो आपका मान के चलो तीन चैप्टर पेंडिंग है मोटे मोटे, तीन में एक ओवरहेड पेंडिंग है, एक आपका सर्विस कॉस्ट पेंडिंग है और एक लेबर पेंडिंग है, बड़े बड़े जो मतलब मोटे मोटे कह देते हैं, चैप्टर तीन पेंडिंग है इसमें। बच्चों ने बताया सर टू में आएगा, टू में आएगा, बिल्कुल सही। तो टू में आ जाएगा सर एबनॉर्मल गेन, और सर कितने यूनिट है एबनॉर्मल? सौ। अब इसका रेट निकालना पड़ेगा, कैसे? इन सभी में से इसको माइनस करके एक रेट निकलेगा, दैट इज क्या रेट आएगा देखते हैं हम, पंद्रह हजार एक हजार, चार हजार और पंद्रह हजार, एक हजार, चार हजार और तीन हजार। तेईस हजार माइनस छः सौ, तो ये आ गया बाईस चार सौ, जैसे पहले सिखाया था लास्ट क्लास में, और डिवाइडेड बाय आपका तीन हजार माइनस तीन सौ, सत्ताईस सौ, ये आ गया eight point two nine six into में सौ, ये आ गया आठ सौ तीस रुपए, राउंड फिगर में लिया मैंने, ठीक है। ये आ गया आठ सौ तीस। पहले यहां तक देखो सभी को क्लियर है। डायरेक्ट एक्सपेंस का अमाउंट नहीं डाला, कोई डायरेक्ट एक्सपेंस है क्या? अच्छा दस हजार रह गया, तो फिर से गड़बड़ हो गया ना। डायरेक्ट एक्सपेंस, एक मिनट, चलिए सर, सर एक खर्चा डालना भूल गए, एक बच्चे ने बताया सर एक खर्चा डायरेक्ट एक्सपेंस नहीं डाला है, आप प्लीज उसको डाल दो तो ठीक हो जाएगा। मैंने कहा ओके, डायरेक्ट एक्सपेंस डाल दिया जाए। और डायरेक्ट एक्सपेंस सर कितने हैं? दस हजार। अब डाल देते हैं ए बी जी सौ यूनिट, तो दस हजार यहां बढ़ जाने हैं बस। पहले कितना था? पंद्रह, एक हजार, तैंतीस हजार माइनस छह सौ, बत्तीस चार सौ हो गए, डिवाइडेड बाय सत्ताईस सौ, बारह रुपए आ गया, तो ये बारह सौ आ गया हमारा, बारह रुपए आ रहा है। रौनक का ठीक आ रहा है। पूनम आपका ट्वेल्व पॉइंट थ्री सेवन कैसे आ रहा है पता नहीं, आपने शायद ये छह रुपए छह सौ माइनस नहीं किया, बारह रुपए आ रहा है इसका रेट। क्लियर? अब जो भी बचेगा वो सारा कहाँ चले जाएगा? बाय प्रोसेस बी में। ये प्रोसेस कौन सा है सर? बी। कितने यूनिट जाएंगे सर? इकतीस सौ, इकतीस सौ, अट्ठाईस सौ। बैलेंसिंग फिगर निकाल लो। कुछ बच्चे पूछते हैं सर कैसे आया बताओ, तो मैंने बोला सिंपल सी बात है भैया, आ, ये आ गया हमारा तैंतीस हजार, तैंतीस हजार और इसमें से माइनस कर दो तो बत्तीस हजार। सॉरी ये गड़बड़ हो गई, गड़बड़ हो गई, यहाँ पे बारह सौ रुपये जोड़ना था वो नहीं जोड़ा, तो पंद्रह हजार, एक हजार, चार हजार, तीन हजार, दस हजार और बारह सौ, चौंतीस दो सौ, चौंतीस दो सौ, चौंतीस दो सौ, ठीक है, चौंतीस दो सौ में से माइनस कर दो छह सौ, तो क्या आ गया सर? तैंतीस छह सौ। अब ये आ जाएगा कहाँ? टू प्रोसेस ए से आया, कितने यूनिट आए सर? 2800 यूनिट इनपुट डला, कितने का? तैंतीस हजार छह सौ का। अब सवाल कहता है कि इसके अंदर जो लॉस होगा पांच परसेंट होगा, तो 2800 यूनिट का पांच परसेंट आप निकालो 140, तो बाय नॉर्मल लॉस कितने हो गए 140, और बिकेगा कितने के हिसाब से? पांच के हिसाब से, तो ये 700 आएगा। क्या ये सारी बातें समझ में आ रही है? यहां तक सभी बच्चों को क्लियर है तो हाँ बोल दीजिएगा एक बार, अगर नहीं क्लियर है तो पॉइंट बता दीजिएगा। यहां तक हर एक स्टूडेंट को क्लियर है तो हाँ बोल दीजिए, नहीं क्लियर है तो नहीं बोल दीजिए। राजा का कहना है सर यहां तक क्लियर है, सुमित भी कह रहे हैं सर हाँ क्लियर है। चलिए बाकी बहुत मीनाक्षी का भी कहना है सर ओवरहेड और एबीएल बता दो क्लियर एक बार, ठीक है क्लियर है क्लियर है। ओवरहेड का क्या है? ओवरहेड कह रहा था कि ये 75% है सर, किसका? 75% वेजेस का, तो मैंने वेजेस का 75% निकाला, 3000 आया। एबीएल कैसे निकाला? एबीएल निकालने का तरीका ये था हमारा, ये रहा एबनॉर्मल गेन। एबीएल मतलब एबनॉर्मल गेन। कोई बच्चा ये सीधा वीडियो देखेगा तो बोलेगा एबीएल क्या बात हो रही है, एबनॉर्मल गेन निकाला। ये कैसे आया सर? पहले हमने इसको सभी को लिया था, फिर उसमें से ये माइनस किया था। अगर आपकी फर्स्ट क्लास है आज तो फिर दिक्कत तो डेफिनेटली है, नहीं है तो फिर आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं सर, इसके बाद आ जाते हैं सर इसके खर्चे सारे। कौन कौन से खर्चे सर इसके अंदर खर्चे आने वाले हैं हमारे, कौन से? आउटपुट। आउटपुट देख लेते हैं सर कितने आउटपुट हुए यहाँ से। यहाँ से क्वेश्चन में हमने डाला था 2800, 2800 में से आपके जी एक सौ चालीस तो खराब ही हो गए, तो कितने बचने चाहिए? 2660। लेकिन सवाल कह रहा है आप कितने बनाने में कामयाब हुए हो? मात्र 2600। क्या हुआ ये 60 यूनिट एबनॉर्मल लॉस हो गया, तो बाई साइड में आ जाएगा एबनॉर्मल लॉस 60 यूनिट। 60 यूनिट का रेट निकालना पड़ेगा, अभी निकाल लेंगे। एडिशनल कॉस्ट कितना है हमारा, कितना एडिशनल कॉस्ट बोलिए भाई, मुंह से बोलना है आपको। 780। अगला क्या है? डायरेक्ट एक्सपेंस कितने हैं? 3000। वेजेस है डायरेक्ट एक्सपेंस, डायरेक्ट एक्सपेंस 14000 है। वेजेस क्या है? 3000। और ओवरहेड क्या होगा बताओ? 3000 का 125% ओवरहेड हो जाएगा, तो मतलब सर 3000 का 125% 3750 रुपए आ गया, ठीक है। यहां तक किसी को कोई दिक्कत? अब सिंपली हमें एबीएल का अमाउंट निकालना पड़ेगा। कैसे निकालोगे सर? टोटल कॉस्ट कर लो तैंतीस छह सौ प्लस सात सौ अस्सी प्लस चौदह हजार प्लस तीन हजार प्लस सैंतीस सौ पचास, ये टोटल आ गया हमारा five one sorry five five one three zero.
Five five one three zero, तो ये आ जाएगा five five one three zero minus normal loss सात सौ डिवाइडेड बाय हमारा यूनिट कितने अट्ठाईस सौ माइनस में नॉर्मल लॉस यूनिट एक सौ चालीस, तो इसमें से माइनस करो सात सौ, ये आ गया हमारा five four four three zero, अट्ठाईस सौ माइनस एक सौ चालीस, दैट इज छब्बीस सौ साठ, five double four three zero divided by ये आ गया twenty point four six into में सिक्सटी, तो जवाब आ गया सर बारह सौ सत्ताईस। ये देखिए नम्रता सर वीडियो रुक रही है, ठीक है। अब ये सारा का सारा हो जाएगा फिनिश गुड्स एफ जी, क्योंकि इसके बाद कोई प्रोसेस जाना नहीं है, ये हो जाएगा एफ जी। एफ जी कितना होगा कौन बताएगा, जल्दी बता दो बस। अट्ठाईस सौ यूनिट, अट्ठाईस सौ यूनिट माइनस में दो सौ, छब्बीस सौ यूनिट, पचपन एक सौ तीस माइनस में सात सौ माइनस बारह, ये आ गया तिरपन दो सौ तीन, तिरपन दो सौ तीन। यहां तक किसी को नहीं डाउट तो बता दीजिए, फिर हम stock account, abnormal loss account, normal loss account, abnormal gain account सब कुछ बना लेंगे। एबनॉर्मल लॉस नहीं लिखा, हाँ सात सौ पांच रुपए के हिसाब से सवाल कह रहा है ये तो चौदह पंचे सत्तर। सर क्लियर है, यहां तक क्लियर है। अब स्टॉक अकाउंट बनाएं, अगले पेज पे बनाते हैं। सर स्टॉक अकाउंट कैसे बनेगा, फिनिश स्टॉक अकाउंट है ना वो बेसिकली, फिर एबनॉर्मल लॉस एबनॉर्मल गेन बना लेंगे। कॉस्टिंग में एक चैप्टर सिर्फ जनरल एंट्री का है, बाकी कोई भी चैप्टर जनरल एंट्री का नहीं है। सबसे मजे की बात तो इसमें यह है, लेकिन सर इसमें थ्योरी काफी आ जाता है कई बार, ये ध्यान रखना है। सर स्टॉक अकाउंट, सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक इधर आ जाएगा। सर सवाल में कितने का ओपनिंग स्टॉक है, कहता है बीस हजार का, तो ये आ गया बीस हजार। बाय साइड में क्लोजिंग स्टॉक आ जाएगा। सर सवाल में कितने का कहता है क्लोजिंग स्टॉक सर, तेईस हजार।
और अब आप ध्यान से सोचो, इधर हमारा फिनिश गुड्स निकला है तो वहां कहां पहुंच जाएगा, फिनिश गुड्स में जाके कहां आ जाएगा, टू साइड में। टू कहां से आया, प्रोसेस बी से। कितने का आया प्रोसेस बी से, कितने यूनिट आए वो भी लिख देते हैं। सर प्रोसेस बी से जो आया निकल के फिनिश गुड 2600 यूनिट तिरपन दो सौ तीन का। सर 2600 यूनिट तिरपन दो सौ तीन का। यहां तक देखो कोई दिक्कत, यहां तक पहले बताओ। कह रहा है सर एफजी का अमाउंट तो क्वेश्चन में गिवन है, एफजी का अमाउंट क्वेश्चन में गिवन है, कहां गिवन था क्वेश्चन में? एफजी वो स्टॉक का है ना, स्टॉक का था, वो लिख दिया स्टॉक का। अब यहां से टोटल कर लो, बाय साइड में जो निकलेगा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकल जाता है, सी ओ जी एस, क्योंकि आपको पता है ओपनिंग स्टॉक प्लस जितना माल हमने बनाया यानी प्रोडक्शन और माइनस क्लोजिंग स्टॉक क्या होता है, सी ओ जी एस। तो सी ओ जी एस निकल जाएगा। कैसे निकलेगा सर? सर बीस हजार तिरपन दो सौ तीन, तिरपन दो सौ तीन या क्या तिहत्तर दो सौ तीन माइनस तेईस हजार पचास दो सौ तीन, कोई दिक्कत? अब क्वेश्चन ने कहा सर आप नॉर्मल लॉस अकाउंट भी बनाओ, लो जी बना देते हैं। क्वेश्चन ने कहा एबनॉर्मल लॉस भी बनाओ, ये लो तीन अकाउंट बना दिया। ये हो गया नॉर्मल लॉस, ये हो गया एबनॉर्मल लॉस, ये हो गया एबनॉर्मल गेन जिसको हम एबनॉर्मल इफेक्टिव के नाम से भी बोलते हैं, ठीक है। अब नॉर्मल लॉस में कैसे उठाओगे सर? प्रोसेस ए में बाय में नॉर्मल लॉस है तो कहां पहुंच जाएगा सर? टू। कहां से आया? प्रोसेस ए से। कितने यूनिट थे सर? यूनिट था तीन सौ रुपया छह सौ, तो तीन सौ यूनिट रुपए छह सौ। बाकी आप आ जाओ इसके अंदर, नॉर्मल लॉस कितने हैं सर? एक सौ चालीस रुपए सात सौ, तो टू प्रोसेस कहां से? बी से एक सौ चालीस रुपए सात सौ। सर पहले प्रोसेस अब बैंक से बिक जाएगा, बैंक से बिकेगा ना ये स्क्रैप, तो तीन सौ यूनिट तो बिक गया छह सौ से। और दूसरे प्रोसेस में जो बैंक से बिकेगा ना एक सौ चालीस यूनिट बेचना था, लेकिन यहां पे तो हमारा हो गया गेन, यहाँ पे कितना हो गया? गेन कितने यूनिट का हो गया? 60 का। तो अल्टीमेटली एक्चुअल नॉर्मल लॉस अगर आप इसमें देखते हो एक्चुअल, तो 140 का लॉस था। अब देखो यहाँ पे सर एक्चुअल 140 का लॉस था, 60 का फायदा हो गया, तो एक्चुअल लॉस कितने का हुआ ये बताओ। एक्चुअल लॉस जब आप फाइंड करोगे तो क्या पाओगे आप? सर 140 का था जिसमें से 60 तो बची गए, तो 80 हुए ना एक्चुअल लॉस। तो, तो यहाँ पे हम करेंगे जो था हमारा 160 नहीं 140 माइनस में 60, तो एक्चुअल हुआ 80, और 80 को कितने रुपए में बेचोगे? 5, तो 400, और बाकी चला जाएगा हमारा कहाँ चला जाएगा सर? एबनॉर्मल गेन अकाउंट में चला जाएगा। ये टोटल कर देते हैं। हालाँकि जो मैंने पहले बोला वीडियो में देखना, उसमें बहुत स्लो और बहुत धीरे धीरे कराया है। जो बच्चे पिछले वीडियो नहीं देखेंगे उनको बहुत फास्ट लगेगा सर ये कैसे हो गया, और जिन बच्चों ने देख लिया होगा उसको लगेगा ये तो मामूली बात है। 300 और 100 440, 6 4 10, 300 रुपए, और यहाँ पे आ जाएगा निकल के टू नॉर्मल लॉस 300 रुपए। ठीक है, अब आ जाते हैं सर एबनॉर्मल गेन। सर यहाँ पे है हमारा एबनॉर्मल गेन 100 यूनिट 1200, तो 2 में था बाई में आ जाएगा। एबनॉर्मल गेन 100 यूनिट 1200। दूसरे प्रोसेस में जाओगे तो यहाँ पे लॉस है 60 यूनिट 1227 रुपए, तो यहाँ आ जाएगा टू प्रोसेस, नहीं एबनॉर्मल गेन नहीं, ये आएगा प्रोसेस ए, ये आएगा प्रोसेस बी। कितने यूनिट सर? 60 यूनिट 1227, यही हुआ। अब यहाँ से देखा जाए इस यूनिट को भी तो आप बेचोगे मार्केट में, तो बैंक से आपका हो जाएगा सोल्ड, कितने हो जाएँगे सर? 60 यूनिट, और 5 रुपए के हिसाब से 300 में बेच दोगे। 60 यूनिट 300 में तो ये बेच ही दिया आपने। अगर हम एबनॉर्मल लॉस की बात करें तो ये 60 यूनिट तो आपने बेच ही दिया। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, शायद कोई गड़बड़ी तो नहीं कर दी मैंने, मैंने गड़बड़ कर दिया। गड़बड़ ये हो गया, एबनॉर्मल गेन मैंने यहाँ मान लिया, जबकि एबनॉर्मल गेन इस अकाउंट में था, मैंने उल्टे से इसमें लिख लिया है, तो मैं उसको एक बार रेक्टिफाई कर देता हूँ। यहाँ पे सिर्फ 200 ही आएगा, मैं उसको ठीक कर देता हूँ। एबनॉर्मल गेन मैंने दूसरे में मान लिया है, ये लीजिए, यहाँ 300 यूनिट नहीं बिकेगा, यहाँ मात्र 200 यूनिट बिकेगा बाय ए बी जी, बाकी ए बी जी में चला जाएगा। कितने सर? 100 यूनिट 200 रुपए का, और ये 600 नहीं होगा, ये 400 होगा।
अब बाय बैंक से 140 यूनिट, ये 700 का ही बिकेगा। ये है इसकी कहानी टोटल। सात चार ग्यारह, नहीं ये तो ज़्यादा हो गया, 700 का होगा, सत्तर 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 सत्तर, छः चार दस, ये 400 ज़्यादा आ गया। ये गणित मैं एक बार समझा देता हूँ। देखो प्रोसेस ए से हमारा इतने का नुकसान हुआ, बी से इतने का नुकसान हुआ। प्रोसेस ए का माल 200 ही बेच पाएंगे क्योंकि हमारा 100 का गेन था, ठीक है ना, तो 200 बेच पाएंगे, 100 हमारा एबनॉर्मल गेन में चला जाएगा, 140 फिर हमने बेच दिया एबनॉर्मल गेन में। अब यहाँ पे 100 आ जाएगा, दैट इज हमारा आ जाएगा 100 200 के बराबर, 100 यूनिट 200। अब यहाँ पे नॉर्मल लॉस कितना है 1227 का, जिसको आपने बेच दिया कितने में, यहां से गेन कितना जाएगा, यहां इसको ट्रांसफर करेंगे। अब यहां, यहां से कितना हो गया 100 200, तो ये 1200 और ये भी 1200, तो 1000 हो गया। तो ये बाय साइड में चले जाएगा, एबनॉर्मल गेन दैट इज आपका कितने का हो गया 1000। तो नेट में, नेट टू नेट देखो तो 1300 इधर आया और 1300 इधर हुआ, तो नेट टू नेट में आपका सीपीएल आ जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस, यानी आपका करीब करीब 27 28 कितने का हो गया, 1300 माइनस 1227 का फायदा हो गया 73 का, और ये 73 सीपीएल में चला जाता है। आपको करीब करीब 73 का फायदा दिखेगा। सीपीएल में 1000 का फायदा नहीं, एबनॉर्मल गेन है। 927 का लॉस, 60 का हमने बेच दिया, 60 हमने 60 का ये बेच दिया 300 का, और 60 का हमारा ठीक है। अब बुक में बहुत सारे बच्चे देखेंगे ना, तो बुक के अंदर क्या मिलेगा उनको देखने को, सर यहाँ पे अलग से लॉस है आपका 1000 और यहाँ पे फायदा दिख रहा होगा 900, तो अल्टीमेटली 73 रुपए का ही आपका नेट में जाएगा। देखिए बुक के अंदर अलग अलग करके दिखाते हैं, लेकिन कुछ बच्चे बुक को भी क्रॉस वेरीफाई करते हैं। आप ऐसे भी कर सकते हो और बुक के तरीके से भी कर सकते हैं। बुक के अंदर इसको यहीं पे छोड़ दिया मैंने, इसको कहाँ भेज दिया सर, 1000 को इधर भेजा, कहाँ भेजा सर, एबनॉर्मल लॉस अकाउंट में भेज दिया। नहीं तो आप यहाँ पे सीधा सीपीएल लिख दो, इसका सीपीएल अलग कर दो।
क्लियर है? और मैं अगेन कहूँगा ये एबनॉर्मल लॉस और एबनॉर्मल गेन वाली कहानी बहुत डिटेल में बताया हुआ है, जो क्वेश्चन बोला था इंपॉर्टेंट है, उसमें जाके देखोगे तो बहुत डिटेल में बताया, एक एक चीज बारीकी से बताया कि कैसे ये यहाँ जा रहा है, कैसे यहाँ जा रहा है। क्योंकि अगर पिछली क्लासेस देखे देखी होगी जो मैंने वीडियो बताया था तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, अगर नहीं देखा होगा तो मैंने बहुत फास्ट कराया एबनॉर्मल गेन लॉस, बोलोगे सर के ऊपर से चला गया, क्या कराया पता ही नहीं चला। मैं वो क्लियर कर देता हूँ पहले। और इसमें सबसे टफ जो माना जाता है ना क्वेश्चन, एग्जैक्टली सेम आपका आएगा 19 नंबर में। दो टाइप के क्वेश्चंस बनेंगे इसमें, या तो एक ये बन गया और एक आएगा डब्ल्यू आई पी वाला आगे चल के है, जो कि अलग ही कॉन्सेप्ट आ जाता है, इससे तो कोई लेना देना भी नहीं होता इतना। एक डब्ल्यू आई पी वाला है तो वहां लीफो फीफो भी आ जाएगा डब्ल्यू आई पी वाले प्रोसेस के अंदर। अभी देखना मटेरियल वाला लीफो फीफो ऐड हो जाएगा। तो सबसे टफ चैप्टर बोलो तो मैं बोलूंगा सर प्रोसेस। यहां तक प्रोसेस बहुत आसान, इसके बाद की जो कहानी प्रोसेस में है जो कि अगली क्लास से स्टार्ट करेंगे हम, वो थोड़ा सा टफ रहेगा आपका। लेकिन बच्चे कहेंगे सर पिछला प्रोसेस नहीं आएगा तो क्या अगले वाला कॉन्सेप्ट नहीं सीखेंगे? सीख जाओगे, एक दिन का बीच में छुट्टी भी है, इसको पूरा रिवाइज करोगे। और टेस्ट हो नहीं रहे आप लोगों के। सर ये क्वेश्चन भी होमवर्क में रहेगा, ये क्वेश्चन भी होमवर्क में, ये क्वेश्चन भी होमवर्क में, ऑलरेडी शायद ये करा दिया फिर भी होमवर्क में, ये क्वेश्चन भी होमवर्क में। अब यहां के बाद जो क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है ना, यहां के बाद के जो क्वेश्चन जितने भी हैं ये ये सारा फिर दूसरा कॉन्सेप्ट का आ गया। इसके बाद के जितने भी कॉन्सेप्ट क्वेश्चन हैं वो दूसरे कॉन्सेप्ट के आगे आपके, ये सारे वर्क इन प्रोग्रेस वाले आएंगे। देखो जैसे ये साठ परसेंट कंप्लीट, सौ परसेंट, कुछ ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट बनेंगे इसमें। आगे चल के सभी में वर्क इन प्रोग्रेस आ जाएगा। तो ये सब एकदम एक जैसे हैं, वो अलग हो गया थोड़ा, सारे वही हैं अब। मटेरियल इनका डब्ल्यू आई पी, हाँ बिल्कुल। तो आपके process account में मैं बात करूं तो process account sir दो पार्ट में डिवाइडेड है, एक है वर्क इन प्रोग्रेस और एक है सिंपल। सिंपल वाला पूरा पार्ट हो गया आपका, वर्क इन प्रोग्रेस वाला पूरा पार्ट अभी स्टार्ट होगा।